Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Ruchika और स्वागत है आप लोगों का Ruchika's makeover में। कैसे आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। आप लोग सब स्वस्थ रहें, मस्त रहें, इसी कामना के साथ आज मैं लाई हूं आप लोगों के लिए अपना एक नया वीडियो। अपने आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे threading के बारे में। यहाँ पर मैंने आपके साथ शेयर करी है अपनी threading की थ्योरी। जब भी आप ब्यूटी पार्लर का कोर्स करते हैं तो आपको threading सिखाई जाती है। threading वो काम है जो पार्लर में लोग सबसे ज़्यादा कराने आते हैं और इससे ही जो है आप लोगों के पार्लर के कस्टमर्स जो है बनते हैं। अगर आप threading में परफेक्ट हैं तो आप और काम भी अच्छे तरीके से कर लेंगे, क्योंकि threading जो है वो एक टेक्निकल काम है। बहुत साल लग जाते हैं threading को सीखने में और परफेक्ट होते होते आप काफ़ी परफेक्ट हो जाते हैं। तो चलिए हम चलते हैं threading की थ्योरी की तरफ। तो सबसे पहले आ जाते हैं हम threading में प्रयोग की जाने वाली सामग्री की तरफ। threading पर आने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ों की जो है आवश्यकता रहेगी। तो threading में प्रयोग की जाने वाली सामग्री इस प्रकार है। 40 नंबर का थ्रेड का धागा ले लेंगे आप, कॉटन थ्रेड 40 नंबर। बहुत सारी कंपनीज हैं जो threading का धागा बनाती हैं, वर्धमान उसमें नंबर 1 है। टैल्कम पाउडर चाहिए होगा आपको, कॉटन चाहिए होगा टैल्कम पाउडर लगाने के लिए, छोटी कैंची चाहिए होगी क्योंकि आईब्रोज ऊपर नीचे होते हैं तो उन्हें कट कर कर बराबर करना होता है। एस्ट्रिजेंट और मॉइस्चराइज़र क्रीम चाहिए होगी आपको। तो ये वो चीज़ें हैं जो threading में आपके काम आएगी। अब जान लेते हैं हम threading कहाँ कहाँ की जाती है। तो threading हमारी आईब्रोज बनाने के लिए की जाती है, फोरहेड पर, अपर लिप्स पर, साइड बॉक्स पर और चिन पर। इन जगहों पे जो है आप threading से कर सकते हैं और एक्स्ट्रा बाल जो हैं वो हटा सकते हैं। अब आ जाते हैं हम threading करने की विधि पे। threading बनाने से पूर्व जहां हमें threading करना है सबसे पहले वहाँ पे टैल्कम पाउडर लगा लेंगे आप। पाउडर लगाने से होता यह है कि जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर होता है वो हट जाता है और बाल जो हैं अलग-अलग हो जाते हैं तो अच्छे से दिखाई देते हैं, जिन्हें आप threading से उनको हटा सकते हैं। उसके बाद आईब्रो को के ऊपर और नीचे हाथों से टाइट पकड़ने के लिए आपको क्लाइंट को कहना है, क्योंकि अगर स्किन लूज होगी तो कट लग जाएगा। तीसरा है, अब सभी अनचाहे बालों को आप एक एक करके निकालेंगे। इसी तरह आईब्रो ऊपर व नीचे के बालों को निकालकर एक अच्छा आकार या शेप देंगे, जिससे चेहरे की सुंदरता बढ़ती है। चौथा है हमारा, threading किए हुए जगह पर एस्ट्रिंजेंट लगा दीजिए ताकि धागे का कोई साइड इफेक्ट ना हो और धागे की वजह से जलन ना हो। अंत में मॉइस्चराइजर क्रीम से मसाज करेंगे। तो ये है हमारा threading करने की विधि।
तो इस तरह से जो है आप threading करेंगे। threading करते समय हमें किन सावधानियों का ध्यान रखना है। threading करते समय ध्यान रखें कि कट ना लगे, क्योंकि अगर आप रफली threading करेंगे तो कट जो है क्लाइंट के ज़रूर लग जाएगा, और अगर एक बार कट लग जाता है तो मेरा यकीन मानिए क्लाइंट दोबारा आपके पास कभी भी नहीं आएगा। तो बहुत ध्यान से threading करना है आपको कि कट ना लगे। eyebrow को बिल्कुल पतला नहीं बनाना है। आजकल वैसे भी पतली जो है eyebrow चल नहीं रही है, तो आईब्रोज को आप मोटा मोटा ही लगेंगे, क्योंकि अगर आप बिल्कुल ही थिन आईब्रोज बना देंगे तो जो क्लाइंट है हमारा वो थोड़ा चीनी सा लगने लगेगा और क्लाइंट को बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तीसरी सावधानी है हमारी, दाई eyebrow को आगे की तरफ खड़े होकर बनाना है आपको, मतलब सीधे हाथ की eyebrow को आपको आगे खड़े होकर बनाना है और उल्टे हाथ की eyebrow को आपको पीछे की तरफ खड़े होकर बनाना है। इससे जो threading है आपकी परफेक्ट बनेगी। threading के बाद ब्लीच ना करवाएं। threading के बाद आपको ब्लीच नहीं करवानी है, क्योंकि जब आप threading करवा लेते हैं तो जो आपके कूप्स हैं वो खुल जाएंगे और आपको ब्लीचिंग कराने में बहुत ज़्यादा ईचिंग होगी। पांचवा है हमारा, थ्रेड को सावधानी से चलाना है। तो थ्रेड को आप लोग सावधानी से चलाएं ताकि क्लाइंट को कंफर्टेबल लगे और उसकी कट भी ना लगे और आपकी threading जो है वो अच्छे से हो जाए। कोशिश करिए कि थ्रेड में जो आप कैंची बनाते हैं वो छोटे से छोटे बनाएं, ज़्यादा लंबी threading की कैंची आप बनाएंगे तो क्लाइंट को बहुत ही ज़्यादा दर्द होगा। threading करने के बाद ध्यान देने योग्य बातें। अब आपने threading करवा ली है, अब इसके बाद जो है हमें क्या बातें जो है ध्यान में रखनी है। तो पहले कि threading करने के बाद यदि स्किन बहुत ज़्यादा लाल हो जाए तो इस पर आइस क्यूब वाली बर्फ़ लगाएं। वैसे थोड़ी छोटी मोटी लालिमा तो जो है आ ही जाती है, पर अगर एक्स्ट्रा रेडनेस आपको लगे तो आप इस पर आइस क्यूब रब कर सकते हैं, इससे ठंडक मिलती है, साथ ही रेडनेस और जलन भी कम होती है। और दूसरी सावधानी है हमारी, threading करने के बाद एस्ट्रिजेंट या मसाज क्रीम लगाना अनिवार्य है। आप बिल्कुल भी क्लाइंट को जो है खाली threading के बाद नहीं छोड़ेंगे, या तो आप उसे एस्ट्रिजेंट लगाएंगे या आप उसे मसाज क्रीम से दो से तीन मिनट तक जो है आइस पे मसाज देंगे। इससे ब्लड सर्कुलेशन जो है वो बढ़ता है और जलन जो है और ईचिंग जो है वो कम होती है। तो इन बातों का ध्यान जो है आपको threading के बाद ध्यान में रखना है। अगर आप लोग अपने ब्यूटी पार्लर की फाइल जो है वो बना रहे हैं तो ये वाले नोट जो हैं ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगे। और यहाँ पर मैंने जो है आपकी मदद के लिए थोड़े से ये डायग्राम्स बना दिए हैं, अभी मैं आपको ये समझा भी देती हूँ। तो ये वाला जो सबसे ऊपर वाला डायग्राम है मेरा, ये आर्च का है, आर्च आईब्रोज का है। आर्च आईब्रोज बहुत ज़्यादा फैशन में है, सभी लोग चाहते हैं कि आईब्रोज उनकी आर्च रहें। तो आई आर्च आईब्रोज आपको कैसे बनानी है, तो ये यहाँ नाइन्टी पे आपको धागा रखना है। यहाँ से जो धागे को बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है, नहीं तो ये बाल जो हैं आपके ऊपर नीचे हो जाएंगे।
और फिर जो है वो अच्छे नहीं लगेंगे। फिर यहाँ पर जो आर्च आप बनाएंगे वहाँ पर धागा आपको 60 डिग्री रखना है ताकि ये जो माउंटेन है वो एक तरीके से बिल्ट हो जाए हमारा। और उसी तरह यहाँ भी 90 और यहाँ इसके नीचे 60 पे रखना है। तो ये आपको इस तरह शेप देना है। और कॉर्नर पे जो है आपको जहाँ तक हो सके लंबा रखिए, बहुत ज़्यादा बालों को आपको यहाँ से नहीं निकालना है। और इसे जो है आप 40 के एंगल पे रखकर threading करेंगे। बहुत बाल कम हो गए तो ये जो है इसकी लेंथ जो है आपकी छोटी हो जाएगी और फिर आपको अच्छी खासी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। तो बालों को यहाँ कोने से निकालते हुए भी दोनों जो साइड्स हैं हमारी उसका आपको ध्यान रखना है कि यहाँ ये छोटी बड़ी ना हो जाए। तो आप देख लीजिए कि आपको जो है आईब्रोज कितनी रखनी है। अब आ जाते हैं हम कुछ मेन आईब्रो शेप की तरफ। तो ये वाला जो है हमारा आर्च है जो मैंने यहाँ आपको ऊपर बनाया, यही बनाना जो है थोड़ा डिफिकल्ट होता है, बाकी तो सब एक्स्ट्राज बाल ही होते हैं वो हट जाते हैं, पर ये शेप देने के लिए आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। उसके बाद ये हमारी आर्च शेप हो गई। उसके बाद राउंड शेप होती है हमारी आईब्रोज में। उसके बाद होती है हमारी स्ट्रेट शेप, उसके बाद होती है हमारी एस शेप। तो ये कुछ मेन शेप्स हैं जो मैंने यहाँ आपके साथ शेयर करी हैं। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर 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 प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। और आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी। और मेरे 400 से भी ज़्यादा वीडियोज़ हैं, उसमें बहुत सारे थ्योरीज हैं, बहुत सारी चीज़ों की रिव्यू हैं, बहुत सारे फाउंडेशन के बारे में भी मैंने बताया हुआ है, तो आप उन्हें ज़रूर देखें। और प्लीज़ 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 मुझे ज़रूर सब्सक्राइब करें, मुझे ज़रूर सपोर्ट करें। मेरे वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।